जय हिंद साथियों, आशा करता हूँ आप सब बेहतर होंगे और अपनी तैयारी में पूर्ण मनोयोग के साथ लगे होंगे। इस समय जो मौसम का बदलाव है, यह आपके शरीर के लिए घातक हो सकता है। मैंने इसके पहले भी आपको बताया था, आज भी बता दे रहा हूँ। मेरी तबीयत सही नहीं है, हमें टाइफाइड हो गया है, अब आराम है काफ़ी, तो एक हमने कहा आपका आपका वीडियो बना दिया जाए। तो आप लोग सर्वप्रथम पढ़ाई के साथ साथ अपने रूम का माहौल, खाने पीने की चीज़ें, बाहर के चीज़ों, खाने के चीज़ों से आप एकदम परहेज करिए अगर आपको स्वस्थ रहना है। स्वस्थ मस्तिष्क में ही स्वस्थ ज्ञान का विकास होता है, ये आप जानते हैं। तो सर्वप्रथम आप लोग अपने शरीर का भली भांति से ध्यान रखिए, अच्छा और पौष्टिक भोजन लीजिए, जूस पीजिए, पानी की मात्रा शरीर में कम मत होने दीजिए। मौसम के बदलाव से अधिक मात्रा में लगभग सभी को वायरल फीवर हो रहा है और अगर आप इसमें थोड़ी भी लापरवाही करेंगे तो आपको टाइफाइड हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऐसा मेरे साथ हुआ है, इसलिए आपको भी बता रहे हैं कि आप लोग पढ़ाई के साथ साथ अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। बहुत एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा वीडियो में, बस प्रश्नों को आप देखिए, जो कुछ है जो आएगा बताते चलेंगे, क्योंकि एनर्जी टाइफाइड में कम हो जाती है थोड़ा। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज हम लोग विज्ञान के टेस्ट को करने का निर्णय लिया है, तो स्टार्ट करते हैं और आशा यही करेंगे जो आपको पीडीएफ्स वगैरह दी गई है आपने उसका अध्ययन अच्छे से किया होगा और अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा आपका अगर आपने ध्यान से उसे पढ़ा होगा, जितने भी हमारे पेड ग्रुप के स्टूडेंट हैं। और अगर जो भी अभी भी अगर हमारे कार्यक्रमों से जुड़ना चाह रहे हैं, जितने भी हमारे कोर्स चल रहे हैं, तो हमारे WhatsApp number seven nine zero five nine zero one zero one eight और दूसरा है nine four five three double seven five zero three nine, इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके हमारे कार्यक्रम के बारे में जानकारी लेकर हमसे जुड़ सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा कि रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? ऑप्शन आपको दिख ही गया होगा, कमेंट बॉक्स में करते रहिएगा, हम आपके ऑप्शन नहीं देखेंगे। और एग्जाम जब ये टेस्ट ओवर हो जाएगा तो अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसका जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के डिंबक चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है। आगे बढ़ते हैं। तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय होता है। तेजी से आप आंसर देते रहिएगा, बहुत एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे आज की वीडियो में। बंदर, मगर, मछली या मेढक, तो यह किस में होता है? आपका जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन डी।
मेढक क्या होता है? एम्फीबिया वर्ग के अंतर, यानी जल और थल दोनों पे रहते हैं। इनका हृदय तीन कोष्ठी होता है। मछलियों में केवल दो कोष्ठी, लिख लीजिएगा, कई बार पूछा है। पक्षियों एवं स्तनियों में हृदय चार कोष्ठी होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? त्वचा से, क्लोम से, फेफड़ों से या वातक तंत्र से? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन डी, किससे? वातक तंत्र से। आईएएस में पूछा गया प्रश्न है, यही सब सबका लिखा हुआ है। त्वचा से कौन करता है? मेढक, क्लोम से मछली, वातक तंत्र से अधिकांश कीट एवं फेफड़ों से पक्षी, मनुष्य, पशु, मेढक आदि श्वसन करते हैं। किससे? फेफड़ों से। श्वसन अंग भिन्न भिन्न जंतुओं में अलग अलग होते हैं, ये आप जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। ट्यूमर की पहचान हेतु प्रयुक्त रेडियोधर्मी समस्थानिक है। हर दूसरे एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाते हैं, जितने दिए हैं इनमें से ही पूछ लेता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन सी, आर्सेनिक 74। अब जो सभी हैं उसको देख लेते हैं यहीं पर। आयोडीन 131 क्या है? थायराइड ग्रंथि का विकार ज्ञात करने के लिए है। कोबाल्ट सिस्टिक कैंसर के उपचार में। आर्सेनिक 74 जो पूछा है वह ट्यूमर की पहचान हेतु, और सेडियम सोडियम 24 परिसंचरण तंत्र में रक्त का थक्का का पता लगाने में उपयोग होता है। तो प्रश्न एक था, एक्सप्लेनेशन में आपको पांच चीज़ें पता चल गई, लिख लीजिएगा जो आपको ना आता हो, और आ रहा है तो बेस्ट है। शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है। यह प्रश्न किसी का गलत नहीं होना चाहिए, सिंपल प्रश्न। आमाशय में, यकृत में, अग्नाशय में या पित्त में, तो कहाँ पर यह होता है? आपका ऑप्शन बी यकृत में। बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है शरीर का। एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। शरीर में ग्लूकोज का स्तर निश्चित होता है तथा यदि आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज रक्त में आ जाता है तो यकृत में पहुंचने पर यह क्या हो जाता है? ग्लाइकोजन में परिवर्तित हो जाता है तथा शरीर में संचित हो जाता है। जब रक्त में ग्लूकोज की कमी हो जाती है तो ग्लाइकोजन क्या करता है? पुनः टूटकर ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है और उसका स्तर बनाए रखता है। ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन मनुष्य में प्रारंभ होता है मुख गुहा से, आमाशय में, छोटी आंत में या बड़ी आंत में। तो कहाँ से होता है कार्बोहाइड्रेट का? ऑप्शन ए, मुख गुहा से। कार्बोहाइड्रेट ये सब क्या होते हैं आपको मालूम होना चाहिए, पोषक पदार्थ होते हैं। कौन कौन? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, प्रोटीन, वसा, जल, खनिज लवण और विटामिन। ठीक है, तो कई बार एग्जाम में ये पूछा भी गया है कि किसकी एनर्जी ज़्यादा होती है किसमें, तो कार्बो कार्बोहाइड्रेट की बात करें अगर आप तो उसमें 4.1 कैलोरी ऊर्जा होती है। ठीक है, और वहीं अगर कई बार पूछ लिया गया वसा भी रहे तो वसा का जो है वो एनर्जी कार्बोहाइड्रेट से अधिक होती है, उसमें आई थिंक 9.3 कैलोरी ऊर्जा होती है एक ग्राम में। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये कार्बोहाइड्रेट में ज़्यादा है, वसा में ज़्यादा होता है।
मुख गुहा से प्रारंभ होता है, आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है। छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। प्रोटीन एवं वसा का पाचन आमाशय से ही प्रारंभ होता है। प्रोटीन का वर्क क्या होता है? जो टूटे फूटे शरीर के अंग होते हैं, प्रोटीन की वजह से बहुत जल्द वृद्धि करते हैं, यानी ऊतकों की वृद्धि, शरीर वृद्धि में प्रोटीन काम करता है, ठीक है। और प्रोटीन के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से होते हैं अगर आप देखेंगे तो सोयाबीन में बहुत अधिक पाई जाती हैं, दालें होती हैं, मछली, अंडा, कई बार एग्जाम में पूछा है, पनीर हो गए, ठीक है। और दूध में होता है एक प्रोटीन पूछा है कि दूध में पाई जाने वाली प्रोटीन कई बार एग्जाम में पूछा है कहाँ पाया जाता है, केसीन में। वहीं का, कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो आलू अनाज में आप देखोगे तो बहुत कार्बोहाइड्रेट अच्छी मात्रा में रहते हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट आप जान ही रहे हैं कि कई प्रकार के होते हैं। जैसे अगर आप माल्टोज की बात करेंगे तो ये कहाँ पाया जाता है, कई बार एग्जाम में पूछा है, अंकुरित बीजों में। सुक्रोज की बात करोगे आप तो गन्ने में मिलता है। लैक्टोज की बात करोगे आप तो कहाँ पाया जाता है, दुग्ध शर्करा होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मीठे फल जो है कई बार एग्जाम में पूछा है कि मीठे फलों या शहद में कौन सा शर्करा पाया जाता है, तो वो कौन सा पाया जाता है आपका फ्रक्टोज। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से सबसे मीठा शर्करा कौन सी है, ये आ भी गया। तो सबसे मीठा अगर आपने देखा, हमने अभी चर्चा की, कौन है, ऑप्शन सी फ्रक्टोज। ये कहाँ पाया जाता है आपने देखा, ये है फ्रक्टोज सबसे मीठी शर्करा है। प्रकृति में यह फलों तथा शहद में पाया जाता है, इसको फल शर्करा भी कहते हैं। सुक्रोज को गन्ने तथा चुकंदर से प्राप्त करते हैं। ग्लूकोज पके हुए अंगूरों में पाया जाता है और माल्टोज अंकुरित बीजों में पाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ आपकी कंफर्म हो गई। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है, लैक्टोज, सेलुलोज, माल्टोज या ग्लूकोज। तो यह प्रश्न आप सभी का सही होना चाहिए, कौन, ऑप्शन डी ग्लूकोज। ग्लूकोज तत्काल ऊर्जा प्रदान करता है, यह क्या है, मोनोसेकेराइड शर्करा होता है। लैक्टोज एवं माल्टोज क्या होते हैं, डाइसेकेराइड शर्करा है। और लैक्टोज, लैक्टोज क्या है, अभी ऊपर चर्चा हुई, दुग्ध शर्करा होती है। सेलुलोज एवं स्टार्च क्या है, ये पॉलीसेकेराइड शर्करा है। तीन टाइप के कार्बोहाइड्रेट जो शर्करा की बात हुई वो यही है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न, उत्पन्न करने वाला पद है ग्लूकोज का अपघटन, क्रेब्स चक्र, अंतिम श्वास श्रृंखला या जल अपघटन। कई बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। तो कौन है आपका ऑप्शन बी क्रेब्स चक्र। ग्लूकोज के अपघटन से 12, श्वास श्रृंखला से 24, जल अपघटन से 2 अणु उत्पन्न होते हैं। सबसे अधिक अगर एटीपी अणु की बात करें तो क्रेब्स चक्र में उत्पन्न होते हैं, जिनकी संख्या कितनी होती है, 32।
भोजन का विषाक्त होना यानी बाटुलिज्म किस स्पीसीज के संदूषण से उत्पन्न होता है? कई बार यह प्रश्न पूछा गया है। एजोटोबैक्टर, लैक्टोबैसिलस के या क्लोरो क्लोस्ट्रीडियम के या राइजोबियम के। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है आप सबको रहा होगा अगर आपने टेस्ट कभी किया है, ऑप्शन सी क्लोस्ट्रीडियम के। क्लोस्ट्रीडियम स्टीडियम नामक जीवाणु भोजन को विषाक्त बना देता है। लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु दूध को दही में परिवर्तन करता है, मिलान में कई बार यह आया है। राइजोबियम दलहनी फसलों की जड़ों में पाया जाता है, यह भी कई बार पूछा गया है, जो भूमि की क्या करता है, उर्वरता को बढ़ाता है। एजोटोबैक्टर मृदा में नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करते हैं। सभी फैक्ट महत्वपूर्ण है और सही फै-, सभी फैक्ट पूछे भी गए हैं, तो आप नोट जरूर कर लीजिएगा अगर आप नहीं जान रहे हैं। आर एच तत्व के अनुसार कौन सी जोड़ी विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है? आर एच प्लस पुरुष तथा आर एच माइनस महिला, आर एच माइनस पुरुष तथा आर एच प्लस महिला, आर एच प्लस पुरुष तथा आर एच प्लस महिला या R H plus R H minus पुरुष तथा आर एच माइनस महिला। तो कौन है इसमें जो सही उत्तर है? Option A R H plus पुरुष तथा आर एच महिला माइनस। यदि पिता का रक्त आर एच प्लस हो तथा माता का रक्त आर एच माइनस हो तो जन्म लेने वाले शिशु की गर्भावस्था या जन्म लेने के तुरंत बाद ही क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। यह स्थिति सामान्यतः कब होती है? प्रथम संतान के जन्म के बाद आती है। इसे एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस कहते हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? लाइपेज, यूरिया, श्लेष्मा या हाइड्रोजन अम्ल। तो आप सभी जानते हैं यकृत बहुत महत्वपूर्ण अंग है, पहले ही चर्चा किया। Option B urea. You, urea ammonia को यूरिया, यकृत अमोनिया को यूरिया में बदल देता है, याद रखिएगा। ये भी डायरेक्ट पूछ लिया गया है यकृत के बारे में। आगे बढ़ते हैं कि मानव मूत्र का पीला रंग एक वर्णक के कारण होता है जिसे कहते हैं, सभी जान रहे होंगे, अच्छा प्रश्न है। साइटोक्रोम, यूरोक्रोम, हीमोक्रोम या फिनालिक्रोम। तो क्या है वह? ऑप्शन बी यूरोक्रोम। मानव मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम वर्णक की उपस्थिति के कारण होता है। जब वृक्क कार्य करना बंद कर देते हैं तो निम्न में कौन सा पदार्थ जमा हो जाता है? शरीर में वसा, शरीर में प्रोटीन, रक्त में शर्करा या रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ। तो आप सभी जानते हैं कि ऑप्शन डी वृक्क का वृक्क का कार्य क्या होता है? नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ, विषैले पदार्थ, जल की अतिरिक्त मात्रा को मूत्र के रूप में क्या करता है? वह शरीर से बाहर कर देता है। एक हिसाब से यह शरीर को संतुलित करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण अंग होता है शरीर का, ठीक है। मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? ट्रिप्सिन है, ग्रेस्ट्रीन है, टाइलिन है, पेप्सिन है, इसमें से कौन सा नहीं है यही पूछा गया है आपका। किसके बारे में? एंजाइम।
तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी गैस्ट्रीन। गैस्ट्रीन क्या है? ये पाचक एंजाइम नहीं है। और जो है कहाँ कहाँ मिलते हैं उसके बारे में यहाँ चर्चा हुई है। जैसे ट्रिप्सिन है, यह कहाँ पाया जाता है? अग्नाई रस, अग्नाई अग्नाशयी रस में पाया जाता है, या पूर्ण पाचक रस होता है अग्नाशय रस, ठीक है। पेप्सिन आमाशय में जठर ग्रंथियों से स्रावित होता है, यह प्रोटीन को क्या करता है? पेप्टोन में बदल देता है। टायलिन आप जानते ही हैं, स्टार्च मुख मुख से ही स्टार्च होता स्टार्ट हो जाता है। टायलिन मुख गुहा की लार में पाया जाता है, जो भोजन की मंड को किसमें? माल्टोज में बदलता है। लिटमस प्राप्त होता है, सिंपल प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, किससे? एक या क्या है? एक लाइकेन होता है। प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाला लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किससे अध्ययन से है? वायरो, वायरसों के, बैक्टीरिया के, रोगों के या विषों के? तो टॉक्सी से आप समझ जाएंगे ऑप्शन डी, विषों के अध्ययन के लिए। विषों के अध्ययन को टॉक्सिकोलॉजी, ऐसे प्रश्न कई बार पूछते हैं अब एग्जाम में, मिलान में। वायरसों के अध्ययन को वायरोलॉजी में, बैक्टीरिया के अध्ययन को बैक्टीरियोलॉजी में तथा रोगों का अध्ययन को हम पैथोलॉजी में देखते हैं। ईस्ट और मशरूम क्या है? शैवाल है, नग्न बीजी हैं, फफूंद हैं या गांठदार जड़ें हैं। तो क्या होते हैं यीस्ट और मशरूम? ऑप्शन सी फफूंद होते हैं, फफूंद होते हैं। यीस्ट और मशरूम क्या होते हैं? फंगी होते हैं। कुछ मशरूम क्या होते हैं? जहरीले होते हैं, जो दिखने में सामान्य प्रतीत होते हैं किंतु धोखे से खा जाने पर मृत्यु हो जाती है, जैसे अमीनेटा लैक्टेरियस, ये सब याद रखिएगा नाम आप। एफ्लाटॉक्सिन नामक खाद्य विषाक विषाक्तता किसके कारण होता है? जीवाणु से, ऑक्सीजन की कमी से, वायरस से, कवक से। तो किससे होता है? ऑप्शन डी कवक से। एस्परजिलियस फ्लेवस नामक कवक से एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता उत्पन्न होती है। एड्स का विषाणु किसे नष्ट कर देता है? न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट या मोनोसाइट। तो किसको? अच्छा प्रश्न है, सभी जानते हैं इसे। यह है ऑप्शन सी लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट ये छोटे छोटे क्या होते हैं? श्वेत रुधिराणु होते हैं। ये शरीर की प्रतिरक्षी प्रतिक्रियाओं के लिए आवश्यक प्रतिरक्षियों का निर्माण करते हैं। मोनासाइट्स इनका आकार अपेक्षाकृत बड़ा होता है, यह भी जीवाणु आदि का भक्षण करते हैं। प्राकृतिक कोलाइड कौन सा है? इक्षु शर्करा, रक्त, सोडियम क्लोराइड या यूरिया। तो प्राकृतिक कोलाइड कौन सा है? देखने में ही पता चल गया, ऑप्शन बी रक्त। वयस्कों में खाली पेट रुधिर ग्लूकोज स्तर M G अपान हंड्रेड एम एल में होता है, two hundred, one sixty, hundred या सिक्सटी। तो किसमें होता है? ऑप्शन डी सिक्सटी।
अगला प्रश्न है कि श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है? संश्लेषात्मक प्रक्रिया, अपचयी प्रक्रिया, आरोही प्रक्रिया, तनुकरण। तो कौन सी? ऑप्शन बी सही है इसका। श्वसन एक अपचयी क्रिया है। एक मिनट में जितनी बार निःश्वसन तथा उच्च उच्च श्वसन होता है उसे क्या बोलते हैं हम? श्वसन दर कहते हैं। निःश्वसन में वायु फेफड़े में प्रवेश करती है, जिससे निचली पसलियां बाहर एवं ऊपर की ओर फैलती हैं और छाती फूल जाती है। फेफड़ों में वायु का दाब कम हो जाता है। उच्च श्वसन में वायु फेफड़े से बाहर निकलती है, छाती क्या हो जाती है? सिकुड़ या संकुचित हो जाती है। ग्लाइकोजन, स्टार्च तथा सेलुलोज किसके बहुलक हैं? फ्रक्टोज के, ग्लूकोज के, लैक्टोज के या माल्टोज के? ये अभी ऊपर चर्चा भी हो चुकी, किसके हैं? ऑप्शन बी ग्लूकोज के। अल्फा कैरोटीन एक प्रोटीन है जो उपस्थित रहता है चर्म में, ऊन में, ऊपर मैंने चर्चा कर भी दी थी, रक्त में या अंडों में। तो किसमें पाया जाता है? यह होता है चर्म में। त्वचा हो गया, बाल, नाखून, खून, खुर, सींग के निर्माण में सहायक प्रोटीन केराटिन है। अंडे में पाया जाने वाला प्रोटीन क्या है? ग्लोब्यूलिन है। रक्त में फाइब्रिनोजन तथा प्रोथ्रोम्बिन नामक प्रोटीन पाए जाते हैं जो रक्त के जमने में सहायक होते हैं। और विटामिन के अगर आपने पढ़ा होगा तो वह भी सहायक होता है, आप ये चीज़ें जान रहे होंगे। बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान के लिए डेंगू को, मलेरिया को, आस्टियोपोरोसिस या एड्स को। तो एड्स तो एलिसा आप जान ही रहे हैं। तो ये इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन सी आस्टियोपोरोसिस। एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित मात्रा में पेशाब करता है, डेढ़ लीटर, तीन लीटर, छः लीटर, नौ लीटर। सिंपल प्रश्न है, ऑप्शन ए डेढ़ लीटर। सामान्यतः एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में कितना? डेढ़ लीटर मूत्र उत्सर्जित करता है। मूत्र की मात्रा बढ़ जाने को क्या बोलते हैं? डायूरेसिस। गर्भ निरोधक गोलियां क्या रोकती हैं? निषेचन को, आरोपण को, योनि में शुक्राणु के प्रवेश को या अंडोत्सर्ग को। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन डी अंडोत्सर्ग को। लाल मिर्ची तीखी होती है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है, हमने आपको इसका पीडीएफ भी शेयर किया था, कई बार बताया भी है क्लास में। रिसीन के, कैप्सेसिन को, एरिकोलिन को या कैफियाल को, किसको? तो ऑप्शन बी कैप्सेसिन को। आशा ये कर रहा हूँ कि अच्छा आप लोग परफॉर्मेंस कर रहे होंगे। एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर होते हैं। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछे हैं, गलत नहीं होने चाहिए। भोजन के लिए, यांत्रिक अवलंब के लिए, छाया के लिए या जल के लिए, तो किसके लिए? ऑप्शन बी यांत्रिक अवलंब के लिए। किसी वृक्ष को अधिकतम हानि निम्न में से कैसे पहुंचती है? उसकी पत्तियों में से आधी का नाश हो जाए, सभी पत्तियों का नाश हो जाए, उसकी आधी शाखाओं का नाश हो जाए या उसकी छाल का नाश हो जाए। तो यह भी एक अच्छा प्रश्न और सिंपल ही प्रश्न है। जब उसकी छाल का नाश होता है तो उसको सबसे अधिक हानि पहुँचती पहुँचती है। लिगामेंट जोड़ता है हड्डी को हड्डी से, पेशी को पेशी से, हड्डी को पेशी से या पेशी को उपस्थिति, उपास्थि से होना चाहिए, उपस्थित गलत है। तो सभी जानते हैं लिगामेंट और टेंडन जो चीज़, दो चीज़ें होती हैं, तो लिगामेंट किसको कहते हैं? ऑप्शन ए हड्डी को हड्डी से। प्रमस्तिष्क सेरिब्रम, आगे का जो माइंड होता है भाग, मस्तिष्क तीन भाग में, क्लास में कई बार भी बताया गया है, मस्तिष्क तीन भाग में है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क। तो अग्र मस्तिष्क में भी तीन भाग होते हैं, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, तो वही चीज़ें वह है। प्रमस्तिष्क सेरिब्रम गोलार्ध का कार्य क्या है? घ्राण ज्ञान, अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रक, श्वसन दर का नियंत्रक या चिंतन केंद्र। ये कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं ऐसे प्रश्न, तो कौन सा? ऑप्शन डी चिंतन केंद्र होता है। सेरिब्रम के कार्य स्मरण शक्ति महत्वपूर्ण अंग है यह। किसी कार्य को करने की प्रेरणा, बुद्धिमत्ता, घृणा, प्रेम, कष्ट का अनुभव आदि का नियंत्रण एवं समन्वय करता है अग्र मस्तिष्क आपका, जो कई तीन भाग में बटा हुआ है, मैंने चर्चा की। रजोचक्र का नियमन करने वाली ग्रंथि है अग्नाशय, पैराथायराइड, पीयूष ग्रंथि या पिनियल काय। कौन है? ऑप्शन सी पीयूष ग्रंथि। मादा जनन हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, कार्टिसाल, एस्ट्रोजन या रिलैक्सिन। हार्मोन कई हैं, आप कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये मादा हार्मोन कौन कौन से हैं इसमें? Option C oestrogen. Oestrogen क्या है? मादा लिंगी हार्मोन है, जबकि टेस्टोस्टेरोन क्या है? यह नरलिंगी, नरलिंगी हार्मोन है। ठीक है, अगर एस्ट्रोजन की बात करें तो ये क्या कहता है? रक्त में स्रावण करती है यह। ठीक है, गर्भनाल में एक अस्थाई बनी हुई होती है। आगे बढ़ते हैं, सूची एक को दो से मिलाना है, ये तो मिलाया हुआ है। विटामिन पूछा है, एंजाइम है, हार्मोन है, प्रोटीन है, पेप्सिन, कैरोटीन, कैरेटीन या प्रोजेस्टेरोन है। ये आपके प्रश्न हैं, ये आपके ऑप्शन है। थकावट सी लगने लगती है तो इस प्रश्न का जो मतलब टाइफाइड की वजह से बहुत कमजोरी होती है, आप लोग देख लीजिएगा, इसका हम उत्तर बता देंगे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी। विटामिन क्या है? विटामिन है आपका कैरोटीन, एंजाइम है आपका पेप्सिन, हार्मोन आपका है पोजिस, मिलाया हुआ है, आप देख सकते हैं इसमें। आगे बढ़ते हैं। एनोस्मिया कहते हैं स्वाद संवेदना की कमी को, घ्राण संवेदना की कमी को, स्पर्श संवेदना की कमी को या उष्मा संवेदन की कमी को। तो एनोस्मिया किसे कहते हैं? ऑप्शन बी घ्राण संवेदन की कमी को। विज्ञान की वह शाखा जिसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग के माध्यम से मानव जाति के सुधार का अध्ययन किया जाता है, यह प्रश्न नहीं गलत होना चाहिए। यूथेनिक्स, यूफेनिक्स, यूजेनिक्स या एथनोलॉजी किसे बोलते हैं? Option B eugenics.
एस्केरिस का संक्रमण पाया प्राय होता है मच्छर के काटने से, संदूषित जल तथा तरकारियों द्वारा, सीसी मक्खियों द्वारा या अपूर्ण रूप से पकाए गए सुअर का मांस खाने पर। तो किससे होता है एस्केरिस? ऑप्शन डी, अपूर्ण रूप से जो सुअर का मांस पकाया जाता है उससे होता है। पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है। हिपेटोलॉजी संबंधित है रुधिर का अध्ययन, यकृत का अध्ययन, मस्तिष्क के विभिन्न आयामों का अध्ययन या मानव सौंदर्य का अध्ययन। तो हिपेटोलॉजी संबंधित है ऑप्शन बी, यकृत के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? हिपेटोलॉजी। तो ये कई हमने पीडीएफ्स भी शेयर किए हैं ग्रुप में, तो जो ये अध्ययन होते हैं कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, मिलाए जाते हैं, तो महत्वपूर्ण है, देख लीजिएगा आप लोग। एंटीजन का प्रमुख गुण है रक्त में हीमोग्लोबिन के निर्माण में सहायता सहायता करना, एंटीबॉडीज से शरीर का बचाव करना, हीमोग्लोबिन का नाश करना, एंटीबॉडीज का निर्माण प्रेरित करना। ठीक है, अगर रुधिर ए है तो एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडी बी होगा। रुधिर समूह बी है तो एंटीजन बी होगा और एंटीबॉडी क्या होगा आपका? ए। ठीक है, एंटीजन कहाँ पाया जाता है? आरबीसी में। और एंटीबॉडी कहाँ पाया जाता है? प्लाज्मा में। कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो एंटीजन का प्रमुख गुण क्या होता है? ऑप्शन डी, एंटीबॉडीज का निर्माण प्रेरित करना, जो हमने आपको बताया। जो रक्त समूह ए बी होता है उसमें एंटीजन होता है, एंटीबॉडी नहीं होता। और रक्त समूह जो ओ होता है उसमें एंटीजन नहीं होता, जबकि एंटीबॉडी दोनों ए और बी होता है। इसीलिए रक्त समूहों को क्या बोलते हैं? सर्वदाता, क्योंकि इसमें कोई भी एंटीजन नहीं होता। और रक्त समूह ए बी को हम सर्वग्राही कहते हैं, क्योंकि इसमें कोई एंटीबॉडीज नहीं होती। एक वर्णांध नारी सामान्य पुरुष से विवाह करती है तो इसके बच्चे होंगे वर्णांध पुत्र एवं वाहक पुत्रियां, वर्णांध पुत्र और पुत्रियां, वर्णांध पुत्रियां व सामान्य पुत्र, समान पुत्र व पुत्रियां। तो कौन होंगी? ऑप्शन ए, वर्णांध पुत्र एवं वाहक पुत्रियां। बस अब बटअप के समय में टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे बढ़ती जा रही है, सब कुछ संभव दिख रहा है। भ्रूण में एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस रोग किसके कारण हो सकता है? लाल रुधिर रुधिराणुओं के अभिश्लेषण, रक्तस्राव, डायपेडिसिस या हीमोफीलिया। तो कौन सा ऑप्शन ए, लाल रुधिराणुओं के अभिश्लेषण से। डीपीटी का टीका निम्न में किसके काम नहीं आता है? डिप्थीरिया, पोलियो, टिटनेस या हुपिंग कफ। अब हुपिंग कफ आप नहीं जान रहे होंगे इसलिए गलत कर सकते हैं, लेकिन पोलियो देखकर आपको लग रहा होगा कि पोलियो का टीका अलग से लगता है, तो इस ऐसे ही कट जाएगा, या ऑप्शन इसका भी सही होगा, पोलियो। टेस्ट ट्यूब शिशु के लिए क्या होता है? निषेचन शरीर के बाहर, निषेचन शरीर के भीतर, भ्रूण का विकास टेस्ट ट्यूब में या इनमें से कोई नहीं। तो यह कहाँ होता है? ऑप्शन ए, निषेचन शरीर के बाहर ही किया जाता है। कीटों द्वारा परागित फूलों के परागकण होते हैं चिकने और शुष्क, रफ और चिपचिपे, रुच और शुष्क, बड़े और दिखने वाले।
तो क्या होता है कीटों द्वारा फूलों के परागकण? ऑप्शन बी, रफ और चिपचिपे। निम्न में कौन सा कीटहारी पादप है? बालानोफोरा, रेफलेसिया, ओरोबांसी या ड्रोसेरा। तो ये आप सभी जान रहे हो क्या है, ऑप्शन डी ड्रोसेरा। समुद्री खरपतवार में मुख्यतः पाया जाता है, कई बार प्रश्न पूछा गया है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो किसमें? ऑप्शन डी आयोडीन इसमें सबसे अधिक होता है। वनस्पति संग्रहालय हर्बेरियम क्या होता है? शुष्क रूप में जड़ी बूटियों का संग्रह, औषधि पौधों का बाग, अनेक प्रकार की जड़ी बूटियों का बाग या पौधों के शुष्क नमूनों का परीक्षण के केंद्र। सॉरी, तो ये आप जान रहे हैं ऑप्शन डी पौधों के शुष्क नमूनों का परीक्षण केंद्र। ठीक है, कई बार एग्जाम में ये रोग से खूब प्रश्न पूछते हैं, हाँ, कई बार क्या हर बार एग्जाम में आने ही आने हैं। तो जीवाणुओं से जो रोग होते हैं जैसे हैजा हो गया, टीबी हो गई, टिटनेस हो गया, टाइफाइड हो गया जो हमें हुआ है, ठीक है, प्लेग हो गया, सिफिलिस हो गया, ये सब जीवाणु जनित रोग हैं। विषाणुओं से बहुत रोग होते हैं जैसे एड्स हो गया, पोलियो हो गया, रेबीज़ हो गया, पीलिया हो गई, चेचक हो गई, ये सब चीज़ें विषाणु से होती हैं। प्रोटोजोआ से भी कई बार पूछे जाते हैं, जैसे पायरिया हो गया, मलेरिया हो गया, पेचिस हो गया, निद्रा रोग हो गया, ये सब अगर आप देखेंगे तो ये प्रोटोजोआ से होंगे। तो ये कौन कौन से किस किस से रोगों से होते हैं वह भी आप कंटिन्यू देख लिए करिए, ये बहुत पूछे जाते हैं। फंगस से भी कई बीमारियां होती हैं, जैसे गंजापन हो गया, दाद, खाज, ये सब क्या है आपसे फंगस से होने वाले रोग हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रश्न और होंगे, केमिस्ट्री के कुछ प्रश्न हैं। उत्कृष्ट धातु को घोलने के लिए निम्न में से एक का प्रयोग किया जाता है, nitric acid, hydrochloric acid, sulphuric acid या एक्वारेजिया। तो उत्कृष्ट धातु को घोलने के लिए किसका प्रयोग होता है? Option D aqua regia. Aqua regia है क्या, जिसे हम अम्लराज कहते हैं, जिसमें तीन भाग एच सी एल और एक भाग एच एन ओ थ्री होता है। इसमें स्वर्ण घुल जाता है। कई बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। जो प्रश्न है वह सब अच्छे प्रश्न हैं, आपके एग्जाम में जरूर मिलते हैं और मिलेंगे भी। जैसा लेबन गैल्वेनाइजेशन क्या होता है? लोहे पर जस्ता चढ़ाना, लोहे पर टीन चढ़ाना, लोहे पर तांबा चढ़ाना या लोहे पर एल्युमिनियम चढ़ाना। अमुकता या जो जंग लगते हैं उसे बचाने के लिए लगाया जाता है, तो कौन है? जस्ता का लेफी चढ़ाना क्या होता है? यशद लेपन। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक राम नाम है calcium chlorate, calcium hypochlorite, calcium chloro hypochlorite या कैल्शियम बाइक्लोराइट। तो ये कई एग्जाम में पूछा गया है, मिलान में भी खूब पूछे जाते हैं ऐसे प्रश्न। तो इसका जो सही उत्तर है वह है आपका option B calcium hypochlorite. Bleaching powder का सूत्र क्या है? C A O C L two, ऐसे भी दे सकता है। इसका उपयोग रोगाणुनाशी के रूप में जल को किसमें शुद्ध करने में होता है।
रसोई की गैस एक मिश्रण है, बहुत ही फेवरेट प्रश्न है आयोग का, हर आयोग में यह पूछा ही जाता है। मीथेन और एथिलीन का, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का, ब्यूटेन और प्रोपेन का, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड का। तो रसोई की गैस किसका मिश्रण है? ऑप्शन सी ब्यूटेन और प्रोपेन का। रसोई गैस में एलपीजी का प्रयोग करते हैं जो ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है। लगभग कितने प्रकार के रासायनिक तत्व पृथ्वी पर पाए जाते हैं? सिंपल प्रश्न है, इसका जो सही उत्तर होगा सौ, लगभग 112 प्रकार के रासायनिक तत्व पाए जाते हैं। अश्रु गैस है अमोनिया, क्लोरीन, हाइड्रोजन कार्बाइड या हाइड्रोजन सल्फाइड। तो आप सभी जानते हैं अश्रु गैस छोड़ी जाती है टीयर गैस से, option A ammonia. Oxygen gas स्वभाव से क्या है? विद्युत धनात्मक, विद्युत ऋणात्मक, उदासीन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? ऑप्शन बी विद्युत ऋणात्मक होता है, ओ निगेटिव। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जर्मन सिल्वर में उपस्थित नहीं होता? तांबा, एल्युमिनियम, जस्ता, निकिल। तो क्या होता है? यही सिल्वर ही, option sorry aluminium, option B. German silver क्या होती है? यह मिश्र धातु होती है, तांबा, जस्ता और निकिल को मिलाकर बनाई जाती है। ये मिश्र धातु को भी हमने अच्छे से बताया है आप लोगों को, एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। बाजार में बिकने वाला सामान्य 18 कैरेट सोने में होता है, बयासी भाग सोना के तथा 18 भाग अन्य धातुओं के होते हैं। 18 भाग सोने के, अब जो सोनार होगा यह प्रश्न अच्छा करेगा, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन सी, 18 भाग सोने के तथा 6 भाग अन्य धातुओं के होते हैं। ठीक है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? 24 कैरेट का होता है। आभूषण बनाने में सोने के साथ अन्य धातु मिलाई जाती है, जिससे सोना बहुत हल्की धातु होती है ना, सबसे अधिक तन्यता होती है इसकी, बहुत लंबा हो सकता है। तो 18 कैरेट के आभूषण में सोने की प्रतिशतता 75% होती है। इसमें 18 भाग सोना एवं 6 भाग अन्य धातु मिश्रित होते हैं। वायु में थोड़ी देर रखने पर किस धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है? वह धातु है तांबा, चांदी, निकेल या जस्ता। प्रश्न अच्छा कई बार एग्जाम में पूछा है, ऑप्शन ए तांबा में। आग बुझाने के यंत्र में प्रयोग किया जाने वाला रासायनिक यौगिक है, अभी भी पूछा गया था, जे में भी, पीसीएस जे में भी पूछा गया था। तो वह कौन है आपका? Option A sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate का प्रयोग किया जाता है किसे? आग बुझाने में। निम्न में कौन सी गैस विश्व उष्मायन ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी नहीं है? जलवाष्प, ओजोन, कार्बन मोनोऑक्साइड या मीथेन। तो कौन सा नहीं है वह पूछा है, कौन है? कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, अल्फा कण में क्या होता है? दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन व चार न्यूट्रॉन, दो प्रोटॉन व चार न्यूट्रॉन या एक प्रोटॉन व एक न्यूट्रॉन। तो क्या होता है? ऑप्शन ए दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन। मूत्रालयों के पास प्राय नाक में चुभने वाली गंध का कारण है, कई एग्जाम में यह पूछे गए हैं और आप भी जानते हैं, सिंपल प्रश्न है। सल्फर डाइऑक्साइड, क्लोरीन, अमोनिया या यूरिया। तो क्या होती है? Option C ammonia.
थकावट ज़्यादा लग गई, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। आपने कितना स्कोर किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।